मैं 25 लाख के आसपास साल की 6 एकड़ से इनकम ले पाऊँ, मेरा टारगेट ये है। उससे आगे का फिर आगे सोचेंगे, ये हो जाएगा तब।
6 एकड़ से 25 लाख रुपए की कमाई, वो भी रेतीली जमीन से, शायद आपको ये बात हजम ना हो, लेकिन उमराव मान ऐसा कर सकते हैं क्योंकि फिलहाल इनकी 6 एकड़ से सालाना कमाई 10 से 12 लाख रुपए है। रेतीली जमीन से आमतौर पर किसान प्रति एकड़ 20 से 30 हजार रुपए ही सालाना कमा पाते हैं, लेकिन हरियाणा में भिवानी जिले के लाड गांव के उमराव मान करीब 2 लाख रुपए प्रति एकड़ कमा रहे हैं और हर साल इनकी आमदनी बढ़ रही है। यदि आप खेती करते हैं या करना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है कि आप ये फिल्म पूरी जरूर देखें। उमराव मान अनुभवी और प्रगतिशील किसान हैं। आप यकीन मानिए इनका अनुभव आपको खेती में एक नई राह दिखाएगा। तो चलिए देखते हैं उमराव मान रेतीली जमीन में लाखों रुपए कैसे कमा रहे हैं। लेकिन इससे पहले यदि अभी तक आपने Technical Farming चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
जब मैं परंपरागत फसलें करता था तो उसमें इनकम मेरी लगभग न के बराबर थी। अगर ज़मीन का किराया जोड़ा जाए, अगर ज़मीन का माल जोड़ा जाए तो बिजली का और लेबर का और बीज का और जुताई का खर्चा अगर उसमें जोड़ा जाए तो न के बराबर बचत थी, जिसमें अपना घर का खर्चा चलना ही बहुत मुश्किल था। लेकिन जब ये हमने अच्छी फसलों का, बीजों का चयन किया और भिन्न भिन्न प्रकार की फसलें उगानी शुरू करी और बागवानी का हमने जो सहारा लिया और उसके अलावा जो ड्रिप और जो गवर्नमेंट ने जो स्कीमें दी उनका सहारा लिया तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुआ। प्रथम वर्ष मेरा 3 लाख का इनकम हुआ, 3 लाख। अब इस साल मेरा सात, साढ़े सात लाख के आसपास इनकम हुआ है, हाँ, साढ़े तीन एकड़ से, जिसमें मेरा खर्चा है 1.5 लाख रुपए का। तो नेट प्रॉफिट 6 लाख का साढ़े तीन एकड़ से हुआ है, जिसमें 1 एकड़ में लहसुन था और 2.5 एकड़ में तरबूज, तोरी, घिया और पेठा, ये क्रॉप लगाई हुई थी। इसके साथ साथ अब मैंने खीरे की फसल लगाई है। अगर ये सक्सेस हो जाती है तो 50-60 हज़ार के करीब ये हो जाएगी, तो ये 8 लाख के करीब ईयर मेरा हो जाएगा। उसके अलावा 2 साल के बाद जैसे बाग लगा रखा है उसमें अलग से इनकम होनी शुरू हो जाएगी, तो 15 से 20 लाख के ऊपर मैं पहुंच जाऊंगा। मेरा ये है कि मैं 25 लाख के आसपास साल की 6 एकड़ से इनकम ले पाऊँ, मेरा टारगेट ये है। उससे आगे का फिर आगे सोचेंगे, ये हो जाएगा तब। लेकिन मैं अपने भाइयों को ये देना चाहता हूँ संदेश कि अपने आत्मीयता जोड़ें, कृषि करें तो उसको हम अपने मन से करें। गए हम और बीज बो दिए और फिर हम अपना कहीं पर भी घूमते रहें, ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। हम उसके मन का लगाव जोड़ के और फिर उसको करेंगे तो उससे हम सीख भी पाएंगे और जो गलती हमने इस साल की है वो अगले साल हम नहीं करेंगे तो हमें उसके प्रॉफिट होगा।
इसके अलावा कुछ किसानों को ध्यान देना चाहिए हम खर्चे कम करने के, जैसे हम करते हैं कुछ फर्टिगेशन बेहिसाब से करते हैं और कुछ दवाइयों का इस्तेमाल ऐसा करते हैं, जैसे गए हम दुकानदार के पास, उसने जो भी दे दिया वो ला के डाल दिया। ये सिर्फ उन्हीं के लिए नहीं है जो Organic नहीं करते, Organic करते हैं वो Organic की भी आजकल दुकानों में सभी आइटम आए हुए हैं, उसमें भी लूट करने लगी हैं कंपनियां। जिस चीज़ की हमें आवश्यकता नहीं है वो हमें मार्केट से नहीं लाना चाहिए और हमारा बीज सिलेक्शन बढ़िया होना चाहिए। अगर हम किसी बीज पर भरोसा करें वो बीज हमें पहले बा, थोड़ी बार थोड़ा सा लगाना चाहिए, एक साल उसका ट्रायल करना चाहिए, बाद में उसको हम बड़े स्केल पर लगाना चाहिए, न कि हम शुरू में किसी ने कहे के अनुसार अगर वो किसी जगह पर बीज सक्सेस होता है, किसी और जगह उस वहाँ का वातावरण अच्छा हो उसको सूट करता हो, लेकिन हमारे यहाँ पर वो सूट न करता हो। ऐसा अक्सर बीज के साथ पाया गया है। बीज वही सक्सेस है जहाँ पर उसकी जलवायु, उसका पानी, मिट्टी और हम उसका वाता। और कई बार किसान भाई करते हैं अच्छी इनकम के चक्कर में कई ऐसी फसलें लगा लेते हैं जिनका मंडीकरण नहीं होता, नज़दीक कोई मंडी नहीं होती, वो फसलें लगाते हैं, वो बहुत ही दुखदाई होता है। फसल भी आ गई, उत्पादन भी आ गया और क्या हुआ उसमें वो मिला ही नहीं, फिर वो बिका नहीं तो उसमें प्रॉफिट नहीं मिला, वो कहाँ लेके जाएगा, कहाँ बेचेगा। तो हमें ऐसी फसलें लगाते समय ध्यान रखना चाहिए कि उसका मंडीकरण हो, वो बेच सकें आसानी से, ये भी हमें ध्यान रखना चाहिए। उदाहरण के तौर पर जैसे तरबूज है, तरबूज को हम अपने यहाँ पर खेत में लगाया तो ज़्यादातर फर्स्ट ईयर तो यहीं पर बिक गया, फर्स्ट ईयर तो इसी साल यहीं पर बिक गया क्योंकि लोगों को खाने का चाव था और वो इतनी खपत है तरबूज की, गर्मी के समय में लोग गर्मी से रिलैक्स होना चाहते हैं। वो बाद में जैसे सबको पता चला, दुकानों वाले भी और रेहड़ी वाले भी सभी यहीं से ले जाने लगे, तो वो अपने आप यहीं मंडी में मेरे को दस पाँच दिन जाना पड़ता है, बस ज़्यादा एकदम बम्पर इन वो होता है ना उत्पादन, तभी जाना होता है, नहीं तो नॉर्मल उत्पादन होता है यहीं से बिकता रहता है। तो हमें ऐसी फसलें लगानी चाहिए जो बहुत अच्छा बिक्री भी हो और जिसका मार्केट भी हो। इसके अलावा जैसे गेहूं लगाते हैं तो गेहूं भी हमें जैविक तरीके से आसानी से कर सकते हैं। कई कहते हैं गेहूं नहीं होता है, गेहूं भी हम जैविक तरीके से लगा सकते हैं। जो कि गेहूं मार्केट में दो हज़ार रुपये बिक रहा है, वो मैं पाँच हज़ार रुपये बेच रहा हूँ। क्यों? वो पाँच साल से मैं जैविक कर रहा हूँ तो उसमें जहर ही नहीं है, यूरिया ही नहीं है, उसमें कोई खरपतवारनाशी का प्रयोग नहीं किया गया है, तो वो सेहत के लिए भी अच्छा है और उसमें प्रॉफिट भी मेरा अच्छा है। प्रॉफिट कैसे है कि मेरे को भाव दुगना मिल गया और खाने वाले उसको ही खाते हैं। और इसके अलावा बीमारियों से बचाव होता है लोगों का, वो भी एक अच्छा बात है। उसके अलावा हमें कई खेती में अपना पशुपालन ज़रूर करना चाहिए। पशुपालन होगा तो हमें खाद की पूर्ति होगी और उससे हम जैसे गाय से गोबर से हम जीवामृत बना सकते हैं। प्लस में हम दूध का हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा है और और भी काफ़ी पशु के तो जैसे हमारा इसका वेस्टेज है उसको खा करके वो जो है ना वो गाय गोबर देती है तो बहुत अच्छा रहता है। खेती तरीके से करें तो बहुत अच्छा है, प्रॉफिट का है। ये नहीं है कि सभी लोग अगर नौकरी करेंगे तो करेगा कौन, ज़्यादातर नौकरी करने लग रहे हैं लोग और खेती कोई कर ही नहीं रहा है। तो अपने आप आज मैं गया हूँ मंडी खीरा लेके, तो हर चीज़ जो भी है खाने की सब्जी में उसका तीस से कम भाव किसी का भी नहीं था, तीस रुपये से कम, और लहसुन तो तीन सौ रुपये किलो। किस लिए? कोई मेहनत नहीं करना चाहता, कोई उगाता नहीं है, खाने के लिए सबको चाहिए, उगाना कोई नहीं चाहता। आने वाले समय में उसका एक नुकसान और है, जब हमारे शरीर की भगवान ने टेंडेंसी ऐसी बना के दी है कि हम उस जिस भाग से जितना काम लेंगे वो उतना स्ट्रोंग होगा। अगर हम शारीरिक मेहनत नहीं कर रहे हैं, इस कारण हमारे शरीर सभी के शरीर कमज़ोर हो गए। इसके अलावा दिमाग से काम नहीं ले रहे, सारा काम कंप्यूटर से करवा रखे हैं, दिमाग भी कमज़ोर हो रहे हैं। ये वही सिस्टम है जो हम जिससे काम नहीं लेंगे वो अपने आप स्थिर हो जाता है। मैं युवाओं से कहना चाहता हूँ कि अगर आप नौकरी करते हैं या और कोई भी अपना बिजनेस करते हैं तो भी अपना थोड़ा बहुत खेती का ज़रूर करना चाहिए, एक्सपीरियंस भी रखना चाहिए, उसमें लगाव रखना चाहिए और अपने बच्चों को भी एक दो दिन हफ्ते में खेत में ले जाना चाहिए, उनको सिखाना चाहिए। खेती बहुत अच्छा है और इनकम का भी साधन है और जीने के लिए तो बहुत ही ज़रूरी है, पर्यावरण के लिए भी बहुत ज़रूरी है।
अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।